नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम। मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने वृश्चिक राशि वालों का जून माह का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और ये महीना वृश्चिक राशि वालों के लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, क्योंकि इस माह आपके सुखों में वृद्धि होगी, प्रॉपर्टी से संबंधित विवाद खत्म होंगे, वहीं जीवन साथी के साथ माधुर्य भरे संबंध हो जाएंगे, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की भी संभावना बनी हुई है, थोड़ा सा सावधान रहें। वहीं आपकी पर्सनैलिटी बहुत ही पावरफुल हो जाएगी। और क्या क्या बातें आपके साथ में इस माह होने वाली है, क्या क्या घटनाएं घटित होने वाली है, कैसे रिजल्ट आपको इस माह मिलने वाले हैं, अगर आप ये विस्तार में जानना चाहते हैं, डिटेल में जानना चाहते हैं, तो वीडियो के अंत तक आपको मेरे साथ बने रहना पड़ेगा। चलिए शुरुआत करते हैं इस माह के कैलेंडर से। तीन जून को अपरा एकादशी का व्रत किया जाएगा। वहीं पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। छः जून को शनि जयंती और वट सावित्री व्रत किया जाएगा। वहीं नौ जून को महाराणा प्रताप जयंती मनाई जाएगी। सोलह जून को गंगा दशहरा, बटुक भैरव जयंती और फादर्स डे मनाया जाएगा। अठारह जून को निर्जला एकादशी का व्रत किया जाएगा, जो कि सभी एकादशियों में सबसे सर्वश्रेष्ठ है। इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पूरा भारत और पूरा विश्व मनाएगा। तो ये तो हुई इस माह के कैलेंडर की बात। अब आते हैं ग्रहों की स्थिति पर कि इस माह ग्रह गोचर की स्थिति कैसी रहेगी। सबसे पहले ग्रहों के राजा सूर्य की बात करते हैं, जो कि वर्तमान में अपनी सम राशि वृषभ में विराजमान है और पंद्रह जून को वे अपनी सम राशि मिथुन में प्रवेश कर जाएंगे। वहीं बुध ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी सम राशि वृषभ में विराजमान है। चौदह जून को अपनी खुद की राशि मिथुन में स्वग्रही होंगे और उनतीस जून को पुनः राशि परिवर्तन कर अपनी सम राशि कर्क में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल ग्रह की बात करें तो वर्तमान में अपनी अतिमित्र राशि मीन में विराजमान है और एक जून को वे अपनी खुद की राशि मेष में स्वग्रही हो जाएंगे। गुरु ग्रह इस पूरे माह अपनी सम राशि वृषभ में विराजमान रहेंगे। शुक्र वर्तमान में अपनी खुद की राशि वृषभ में स्वग्रही होकर विराजमान है। बारह जून को वे अपनी अतिमित्र राशि मिथुन में प्रवेश करेंगे। शनि ग्रह इस पूरे माह अपनी खुद की राशि कुंभ में स्वग्रही होकर विराजमान रहेंगे और राहु और केतु अपनी सम राशि मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये तो हुई ग्रहों की स्थिति की बात, ग्रहों के राशि परिवर्तन की बात। अब इन्हीं ग्रहों की स्थितियों पर आधारित रहता है हमारा मासिक राशिफल। तो बिना कोई देर किए हुए शुरुआत करते हैं वृश्चिक राशि वालों के जून माह के मासिक राशिफल की।
सबसे पहले बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और आप इसे अपनी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से देख सकते हैं, यानी ये दोनों हिसाब से समान रूप से प्रभावशाली है। अब सबसे पहले आपके राशि स्वामी मंगल की बात करते हैं, जो कि स्वग्रही होकर आपके रोग भाव में विराजमान है। मंगल का स्वग्रही होकर आपके रोग भाव में बैठना स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं में अच्छा लाभ दिलाएगा। अचानक लाभ की स्थितियां स्वास्थ्य में आपको देखने को मिलेगी। बस आपको ज़्यादा एग्जर्शन नहीं लेना है, ओवर ओवर एक्साइटेड और ओवर एनर्जेटिक बनने से आपको अपने आप को रोकना होगा। अपने कार्यों को शांति से, धैर्य से पूरा करें, सामान्य रफ्तार से करें। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट आपके कार्यों में आपको नुकसान दिला सकता है। वहीं पर्सनैलिटी बहुत ही पावरफुल रहेगी। आपको कुटुंब समाज का मान सम्मान बढ़ेगा, मान सम्मान मिलेगा और आपके प्रभाव क्षेत्र में वृद्धि होगी। काम में डिसीजन मेकिंग इम्प्रूव हो जाएगी और आप बड़े ही सही तरीके से डिसीजन लेते हुए अपने कार्यों में सफलता हासिल करेंगे। तो मंगल चूंकि आपके स्वग्रही होकर बैठे हैं, इसीलिए आपको बहुत अच्छा लाभ सामाजिक मान सम्मान में दिलाएंगे, रुतबा आपका बढ़ेगा। वहीं अगर आप मंगल से रिलेटेड कार्य कर रहे हैं, जैसे पुलिस, सेना, नेवी जैसे डेयरिंग जॉब, माइनिंग से संबंधित कार्य करना, वहीं अगर कंस्ट्रक्शन मटेरियल या कंस्ट्रक्शन लाइन से आप जुड़े हुए हैं, सिक्योरिटी सर्विसेज का काम करते हैं, कोई गैराज है, ऑटोमोबाइल से संबंधित कार्य कर रहे हैं, तो डेफिनेटली ये माह आपके लिए उत्तम सफलतादायक रहेगा। अब आते हैं आपके द्वितीय भाव यानी धन स्थान पर। आपके धनेश और पंचमेश दोनों ही गुरु हैं और गुरु केंद्र में बैठे हैं, सप्तम भाव में बैठे हैं और अपनी सम राशि में विराजमान है। गुरु का सप्तम भाव में सम राशि में बैठना और सप्तमेश के साथ युति करना आपके लिए बहुत ही अच्छा और उत्तम लाभ की परिस्थितियां लेकर आएगा। वैसे भी केंद्र में गुरु के रिजल्ट बहुत अच्छे मिलते हैं, इसीलिए अच्छे धन लाभ की स्थितियां आपको देखने को मिलेगी। फाइनेंशियली आप अपने आप को बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन में पाएंगे। परिवार का साथ और सहयोग भरपूर मिलेगा। अगर स्टूडेंट्स हैं तो उनको पढ़ाई में डिस्ट्रैक्शन जरूर मिलेगा, मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं बनानी है। टीचर्स और पेरेंट्स के बीच में सा-, सामंजस्य और तालमेल बनाकर रखें। अपनी मेहनत के दम पर आगे बढ़ने का प्रयास करें। वहीं आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा और घर में कोई धार्मिक अनुष्ठान भी आपके द्वारा किया जा सकता है।
अब आते हैं आपके पराक्रम भाव और सुख स्थान पर। आपके सुखे से शनि जो कि सुख स्थान में सस नामक महापुरुष योग बना रहे हैं। शनि का सुख स्थान में बैठकर शश नामक महापुरुष योग बनाना आपके लिए बहुत ही अच्छा और कल्याणकारी रहेगा। आपके बल और पराक्रम में वृद्धि होगी। छोटे भाई बहनों का आपको विशेष साथ और सहयोग मिलेगा। वहीं शनि आपके सुखों में वृद्धि करेंगे। प्रॉपर्टी से संबंधित अटके हुए कार्यों में आपको सफलता प्राप्त होगी। प्रॉपर्टी के क्रय विक्रय में आ रही बाधाएं दूर होगी। रुपए पैसों से संबंधित कार्यों में आप बहुत अच्छी सफलता हासिल करेंगे। वहीं वाहन के रखरखाव पर खर्चा आ सकता है, परंतु बजट में रहकर आप अपने वाहन का रखरखाव करवा सकते हैं। तो शनि के रिजल्ट आपके लिए बहुत अच्छे और बेहतरीन होते हुए दिखाई देंगे। वैसे भी शनिदेव बहुत ही अच्छे परिणाम आपको देते आ रहे हैं। अब आते हैं आपके सप्तम भाव पर। आपके सप्तमेश हैं शुक्र, जो कि 12 जून तक सप्तम भाव में स्वग्रही रहेंगे। यहाँ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर होने की संभावना बनी हुई है। जीवन साथी के साथ अनबन अनबन हो सकती है, थोड़ा सा संभल कर रहने की आवश्यकता है। 12 जून के बाद का समय आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रहेगा। लाइफ पार्टनर का सपोर्ट मिलेगा। समस्याएं दाम्पत्य जीवन में कम हो जाएगी। वहीं लव रिलेशनशिप में आप अपने प्रेम का इजहार अपने लव मेट को करते हुए दिखाई देंगे। शुक्र जनित व्यापार में आपको बहुत अच्छे लाभ की स्थितियां और बहुत अच्छी सफलताएं देखने को मिलेगी। विदेशों में अगर आप अपने ब्रांड को लॉन्च करना चाहते हैं तो उसके कई संभावनाएं इस समय बनती हुई दिखाई देगी। विदेशों से बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। विदेशों में रह रहे रिश्तेदारों से बहुत ही अच्छा आपका मेल मिलाप होता हुआ दिखाई देगा। तो शुक्र के रिजल्ट आपको सप्तमेश और खर्च भाव के स्वामी के हिसाब से बहुत ही अच्छे और बेहतरीन मिलेंगे। अब आते हैं आपके अष्टम और एकादश भाव पर। आपके अष्टमेश हैं बुध, जो कि अष्टम भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। वहीं एकादश स्थान के स्वामी भी बुध हैं, जो कि अष्टम भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। और जून मिड में बुध का स्वग्रही होकर बैठना 29 जून तक आपको बड़ी सफलताएं दिलवाएगा। आपकी यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। शुभ कार्यों में निवेश होगा। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। वहीं इस समय अच्छा ओवरऑल लाभ भी आप बहुत अच्छा कमाते हुए दिखाई देंगे। यदि किसी बड़ी कंपनी के साथ कोलैबोरेशन करने का सपना है तो वो सपना आपका पूरा हो जाएगा। बिजनेस को एक्सपेंड करने की आप कोशिश करते हुए दिखाई देंगे और कई योजनाएं उस वजह से क्रियान्वित होती चली जाएगी। और इस समय आपका लेवल और सर्कल बढ़ेगा।
आपकी बुद्धिमत्ता के चर्चे चारों तरफ होते हुए दिखाई देंगे। तो बुध के रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छे और बेहतरीन इस माह के मिड से लेकर माह के एंड तक मिलने वाले हैं। अब आते हैं आपके भाग्य स्थान पर। भाग्य स्थान के स्वामी है चंद्रमा, जिस पर मंगल की चतुर्थ दृष्टि पड़ रही है। यहाँ पर चंद्रमा इमोशन से जुड़ा हुआ ग्रह है, इसीलिए आपको आध्यात्मिक कार्यों से जोड़ेगा, परिवार से जोड़ेगा, सामाजिक कार्यों से जोड़ेगा, परंतु आपको प्रोफेशनल लाइफ में अति भावुकतावश किसी को उधार देने से बचना है, कोई भी बड़े निवेश से बचना है। जो कार्य पहले आपने हाथ में लिए हैं उन्हें पूरा करके ही नए कार्यों की शुरुआत करें, तो चंद्रमा के रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छे मिलेंगे। अब आते हैं आपके कर्म भाव पर। आपके कर्म भाव के स्वामी हैं सूर्य। सूर्य आधे माह तक आपके सप्तम भाव में बैठेंगे और उसके पास पश्चात सूर्य आपके अष्टम भाव में जाकर विराजमान हो जाएंगे। दोनों ही परिस्थितियों में कर्मेश के बहुत अच्छे परिणाम आपको प्राप्त होंगे। पहले अपने से दशम और उसके बाद कर्मेश अपने से एकादश भाव में जाकर बुध के साथ बुधादित्य योग का निर्माण करेंगे। यात्राएं अगर कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग से हो रही है तो वो आपकी सक्सेसफुल और उद्देश्यपूर्ण रहेगी। इस समय आपको अपने पिता से विशेष सपोर्ट मिलेगा। इस समय आपके कार्य फटाफट से होते दिखाई देंगे। सरकारी कार्यों में आ रही बाधाएं समाप्त हो जाएगी। वहीं आपको अपने अधिकारियों से भी अच्छा सपोर्ट देखने को मिलेगा। हालांकि ट्रांसफ़र के योग नहीं है, इस समय प्रमोशन और इंक्रीमेंट भी नहीं मिल सकता है, इसीलिए आपको इस बारे में नहीं सोचना चाहिए। बस कर्म करते चले जाइए, आपको परिणाम स्वतः ही प्राप्त हो जाएंगे। तो ये है वृश्चिक राशि वालों का जून माह का मासिक राशिफल। अब आ जाते हैं कुछ उपायों पर। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में सिंदूर चढ़ाएं। इस पूरे माह आपको ये कार्य करना है। शनि जयंती पर आप प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर शनि महाराज का ध्यान करते हुए ओम खाम खीम खूम स मंदाय स्वाहा मंत्र की एक माला जाप करें और काले तिल तेल का दान जरूर करें। किसी नल कुएं का पानी लाकर किसी पीपल के वृक्ष पर चढ़ा दें। ये प्रयोग नियमित रूप से करें और नियमित रूप से छः शनिवार करें। वृश्चिक राशि वाले जातकों को मूंगा रत्न धारण करना चाहिए और हनुमान जी की पूजा आराधना जरूर करें। तो ये है वृश्चिक राशि वालों के इस माह के उपाय। पर यदि आप भविष्य से संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर अपने भविष्य की जिज्ञासाओं को शांत करना चाहते हैं तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें: आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।